हेलो फ्रेंड्स आप सबका अपने चैनल एससलिट्रिकल में बहुत-बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम देखेंगे होटल का मिक्सर आता है होटल किंग इस तरह से होटल का मिक्सर आता है बड़े वाला 11-12ths व्यटका वसका जो बड़ेवाल फेल्ट कॉयल है अब फेल्ट कॉयल दीख सिपती वीडियो में कितना बड़ा फेल्ट कॉयल है उस फेल्ट कॉयल का पूरा वांडिंग देखेंगे इसका क्नेशन किस तरह से करना है और यह फिल्ट कॉयल दो गेज में वाइंडिंग किया हो है और इसका आठ वायर है चार्चर वायर निकला है जो एक साइड में स्पीड निकलते है उस तरह से इसका स्पीड निकला नहीं है हमें 8-8 वायर में जो पहले फिल्ड को हमने वायंडिंग किया है उससी तरह चीसी भी वायंडिंग करना है इसका वायंडिंग data देखेंगे इससकी कोईल किस तरह से डाल नहीं है कोईल का साइज किस तरह से निकलना है फ्रेंड्स वीडियो में आप देख सकते हूँ कि इसका जो कोईल है उस एक जगा पर शॉट होगा है इसलिए इस कोईल का वाइंडिंग करना पड़ेंगा हम एक साइड का वाइंडिंग कर सकते है लेकिन प्रॉब्लम आता है कभी कभी एक दूसरा कोईल भी थोड़े सा खरब होगा है तो इसलिए हम दोन में कोईल वाइंडिंग करेंगे और इसका गेज देख सकते हो कि एक बड़े वालक छोड़े वालकेज है मतलब जाटतार और पारिलतार तो आगे वीडियो में इसका गेज भी देखेंगे इसमें कितना नंबर का वायर लगेगा है कि फ्रेंड्स इसमें हमने पहले जो फिल्कुल के उसमें टैग बांद आए लेकिन इसमें टैग ने बांदना पड़ता हमें एक अलुमिनियूम का पट्टी आता है वह हमें लगना पड़ेगा फिर से तो इस अच्छे तरह से निकलेंगे मतलब कुछ आड्स करना पड़ेगा फिर इसलिए हम इसे अच्छे तरह से निकलेंगे खरब नहीं होने देना है कि इसकोईल को थोड़ सा स्कुटरावर की मतलब से निचे दबाएंगे तो इक वैल निचे आ जाएगी दोनों तरब से अगर दबाएंगे तो इक वैल आ जाएगी तो पहले सबसे पहले हमें इसमें जो पट्टी है वो पट्टी निकलना है कुछ इस तरह से देख सकते हो आसने से निकल चुके है ज्यादा मोडने से तूट जाएंगे तो इसे ज्यादा मोडना नहीं है इसके बाद हम इसका कोईल निकालेंगे क्योंकि इसमें हमें डाटा पड़ गये ना तो हमें एक काउंट नहीं कर प्यार पाएंगे इसलिए हम इस कोईल को अच्छी जो कोईल है उसका इसकोईल को अच्छी तरह से निकालेंगे मतलब खरबने होने देना है इसके बाद हमें देख सकते हैं चार-चार करेशन है दो-दो करेशन तो सबसे पहले हम कि इसका टाय बन्दा है वह निकलेंगे अध इसके बाद फ्रेंट्स हमें एका देख सकते हमारे पास जापू तहर क्यों है है तो हमीशे सबसे पहले पेपर को निकलना है हमें क्यूंकि इसकोईल काउंट करना है करना क्योंकि कौन से वार के इस का मतलब बारिक नारे διαञा tutor हम इसका पेपर निकलेंगे और डाटा नोट करेंगे आपको फ्रेंट्स याद रखना है कि डाटा ड्र डेप करेंगे हम. तो डोगड़ लिखना है तो आपको हमेशे लिघार options करने काउपनि आपनेपास होगा. उस तरह से द्यान से निकलना है फ्रेंड्स इस में नॉम इसका पेपर लगा है जो एफ क्लास का पेपर आता है अच्छे भारे वाला तो पेपर लगा है आप साथ नमबर का पेपर भी डाल सकते हो ऐसे बात नहीं जल्दे से टेप निकल लेते हैं फ्रेंड्स हमिस कट करके निकलना नहीं क्योंकि हमें टर्न काउंट करना है इसका तो जो जाड़ अतार या बारिक तर कौन सा भी देख सकते हो आप तो हमने कह किया है जो बड़े वाल अतार है जाड़ वाला वो सबसे पहले निकलना है उसमे कितना टर्न है वो काउंट करना है तो अ एक कर के ऐसे निकलना है आप जैसा तरह से वीडियो में देख सकते हो ना उसे तरह से एस सब्सक्रावर थे गिन्थिकर ने एक बारव साइड़ निकल लें अए जो एक news को turn है, और gauge कितना है इसके बाद हमें जो speed इसमें speed का coil बना हुआ है था कम बाइर gauge वाला इसका gauge भी आगे वीडियो में बाताऊंगा तो इसका भी इसका भी हमें एक-इक तार कटके निकलना है इसका कटके या थो भी चलेगा लेकिन हम उसी तरह सी निकलेंगे, इसका में कितना turn है, वो count करके हमें note करके रखना है, तो चले friends हम इसको भी जल्दे से count कर लेते, friends इसका turn हमने count कर लिया है, दोनों coil का, मतलब एक कोईल है, लेकिन एक speed कोईल है, इसमें, दो कोईल का turn हमें count करके रखना है, तो हम आगे वीडियो म हमें इसका gaze कितना है, वो चेक करना है, दोनों coil का gaze चेक करना है, और चेक करके हमें count करके, इसे note down करना है, तो इसके बाद friends, जो दुसरा वाले coil है, यह देख सकते हूँ, जो short होगा है, वो coil भी हमें निकल लेना है, तो friends इसका coil हमने निकल लेना है, इसके बाद हमें इसका जो CL, ID, OD वो सब count करके रखना है और note down करके रखना है क्योंकि आगे आपको कभी भी काम आ सकता है तो friends हम इसका सबसे पहले flash बंद कर देता हो तो आपको दिखाई देगा तो friends यह देख सकते हूं कि इसका 45 mm 45 mm इसका core lane दे CL इसके बाद ID, इसमें जे आर्मिचर बीज में बैठता है उसका जो ID है वो देख लेते 58 mm, मतलब 80 mm इसका ID है और outer diameter 29 mm इसका outer diameter है 92 friends इसके बाद हमें क्या करना है कि इसका 45 CL है तो हमें 50 mm का इसका paper cut कर लेना है लेकि साइड में 2-2.5 mm इसका paper छुटना चाहिए लेतों coil खरव हो सकता है जल्दी इसके बाद हमें sleeve के तुकड़े लेंगे 1 mm का इसका sleeve है आप sleeve कौन सा भी उज़ कर सकते हो आपके इसाब से आपके पास जो है उज़ कर सकते हो अपने पहले जो वीडियो हमने डाले तो coil आच्छे तरह से बन के रेडियो होजते है और जल्दी से finishing भी आच्छे जते है और जल्दी से bed भी जाते है इसके बाद हमने वह फार्मे का उसके है जो 2HP को हम वाइंडिंग करते है आपके कौन से भी फार्मा का उसका करना जाते हो तो कर सकते हो उसमें coil बेट जाना चाहिए उसका खाच बड़ा होना चाहिए इसके बाद हमने इसमें एक coil में 21 नंबर का तार लेना है उसमें 115 टर्न डालने है और जो speed coil था हमने 23 नंबर वाइर का यूज़ करना है उसमें 45 पंचल टर्न का यूज़ करना है इसमें हमने डाटा दिखा है आपको दोनों coil सेम टर्न में सेम गेज में होने चाहिए इसके बाद हमें इसमें slew डालने है और इसमें marking करने के कोई ज़रूर दने है करस किया भी तो भी चलेगा क्योंकि जाड़ता रहे तो समझ में आ जाएगा इसके बाद हमें इसमें 115 टर्न डालने है 215 वायर से तो चले फ्रेंड्स हमें 115 टर्न डालके आपको दिखा के ready कर देते हैं तो फ्रेंड्स देख सकते हूं कि हमने 215 वायर से इसमें 115 टर्न कम्प्लिट कर दिये है इसके बाद हमने इस टर को कट कर लेना है और इसमें स्ट्रीव डालके कुछ इस तरह से मार्किंग करने है नहीं किया तो भी चलेगा आपके इस सबसे आप मार्किंग कर सकते हो तो जल्दी से हम इसमें जो बचा हुआ है रहे हो साइड में कट कर लेंगे और इसमें इक स्णिव डाल लेना है स्ट वू रीविन के बाद हमने जो मर्किंग या है वसे दर से मार्किंग कर लेना है इसके बाद हमें 23 नंबर वायर का यूज़ करना है एक कलर थोड़ा लगे देख सकते वीडियो में वायर का इसमें कुछ प्रॉल्लम है इसमें 23 नंबर वायर का यूज़ करना है और इसमें 45 पंचे रेस टर्न इसमें ढलने वायर का साइज उसी साइज से लेना है जो हमने पहले वायर का कट कर दिया था इसमें स्लीव बाद में डाला तो भी चलेगा ऐसे कोई बात नहीं है इसके बाद हमें इसमें 45 टर्न डालेंगे तो चले फ्रेंड्स सामने इसको 45 टर्न डालके आपको कम्प्लेट करके जल्द से दिखा देते हैं फ्रेंड्स सामने इसमें 45 टर्न डालके कम्प्लेट कर दिया है इसके बाद हमें इसमें स्लू डालेंगे जो हमने स्लिव कट कर लिया है एक एमेम का उसके स्लिव डाल के दिखा देते हैं कि इसके बाद हमने स्लिव को दोनों स्लिव को एक जगा पेसा पकड़ के हमें इसमें टेप लगाना है क्योंकि इसलिव पर नहीं निकाला चाहिए जब हम करनेशन करते हैं कभी कभी स्लिव खिच जाता है तो निकालाना चाहिए इसलिव हमें इसमें टेप लगेंगे कोईल के भी मतलब तार इदर उदर नहीं जाना चाहिए वोसे भी प्रोटिट हो जाएगा दोनों सेट से इसे अच्छी तरह से हमें टेप लगाना है टेप लगाने के पद हमें इसको कोईल निकल लेंगे फ्रेंट्स इस दोनों कोईल का 350 ग्रैम वेटे दोनों कोईल का मतलब एक कोईल का 150 ग्रैम इसका वेट है इसके बाद हमें इस पेपर को लेना है जो हमने पहले गट कर लिया था उस पेपर को हमें आच्छी तरह से इसमें टेप लगाना है टेप को ज़्याद भी खिशना नहीं तो क्या होगा कि कोईल ऐसा तेड़ा हो जाएगा कुछ इस तरह से हमने दोनों साइट से टेप लगाना है अच्छी तरह से इस कोईल का थोड़ा सा जो ग्येज है वह भी जाड़ है 21 नंबर वायर इसलिए इसमें थोड़ा सा फिनिशिंग मतलब कोईल मोडने में थोड़ा सा प्रॉल्म हो जाएगा इतना कुछ प्रॉल्म हो यह लप जो हमारा प्लैस्टिक का हमार आता है उससे भी आप फिनिशिंग देख सकते हुआ हमें आगे वीडियो में हैमर से इसका फिनिशिंग दिया है जो कोईल हमें थोड़ा सा बीच में मोडना होता है इसलिए इसमें दोनों साइट से अंप्य यह पर डाल के कंप्लेट कर देते हैं फ्रेंट्स इसे फिनिशिंग देने के लिए हमारा जो रुबर का हैमर आता है थोड़ी उससे हमें इस देख सकते हैं इस रुबर वाले हैमर से हमने इसको तोड़ा सा मोड़ दिये क्योंकि हाथ से जल्दी नहीं होगा और इसे मोड़ ना बहुत जरू है नहीं तो कोईल वे ठीक नहीं और बाद में इसमें हम कोईल डालने के बाद इसे मोड़ नहीं सकते हैं कि वायर गिस सकता है इसलिए कुछ इस तरह से आपको इस कोईल को थोड़ा सा फिनिशिंग देना है यह वही कोईल है दूसरा वाल कोईल नहीं यह वही वाइंडिंग के वह कोईल है इसके बाद हमने इस पेपर को इस तरह से पट्टी है बीच में कोईल में बाद लेना है हम टेपने लगा सकते हैं क्यो तो इसके पाद इसके उपर भी हम टिप लगाएंगे अब हमें दोनों साइड से भी इसमें पट्टी लगाना है जो हमर पिपर है उसका पट्टी करके रखा है उस पट्टी को लगाना है कुछ इस तरह से देख सकते हैं हमारा कोईल बनके रेडी हो चुका है बेज में इसमें इस तरह से कोईल जो कनेशन है वो लगाना नहीं है क्योंकि आलूमिन का पट्टी इसके उपर आएगा इसके बाद फ्रेंड्स हमारा जो आलूमिन का पट्टी है इसमें डालना है लेकिन हमें इसमें क्या करेंगे इस पट्टी को थोड़ सा सिधा कर लेंगे सबसे पहले कुछ इस तर से हमें पकड़ का यूज करके से थोड़ सा सिधा कर लेना है सिधा कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमारा जो चार नमबर पाच नमबर का इसलिव आता है फ्रेंड्स से सिलिकॉन का उसलिव है मतलब अच्छे वाला इसलिए को हमें इसके उपर चड़ा जाना है जो पट्टे यालियून का तो यह क्या होगा कि और भी प्रोटेट हो जाएगा क्यों कोईल खरब नहीं होगा जल्दी 埃से कट कर लेंगे यह देख सकती हुआ हमारा पट्टे में इसके उपर अगर लगाएंगे तो खरब नहीं होगा तging के बाद इस वाइल को हमें फिल्ट कोईल में डालना है फिल्ट में देख सकती हमelo Nerd हैं हमर कि मदल से फंशंग देग vibrant इस टायम लगा इसलिए नहीं हमने इसका वीडियो कट किर दिया तो आगे अगर वीडियो में अगली बार आपको दिखाएंगे किस तरह से हमें इसका है मराट के इस कोयल को फिनिशिंग दिया है- इसके बाद हमें जो हमने पट्टी पेस्ट ले डाल सकते हैं इसके बाद हमें इस पेप पट्टिकूल लेना है और वीडियो में देख सकते हैं कुछ इस तरह से हमें बीच में से मोड देना है इस कोईल को गिसने देना है क्योंकि जब तब पेट्ट्टे नहीं बैठ देक वाइल धिला रहे गा थोड़ा करने के पाद इस तरह से पकड से इसे मोड ना होना दोने से पट्टिको मोड ना हो थोड़ा सा तूड़ाव देख सकते हो उसे फातुडे से नहीं मार रहा है जो रबर वाल हातुडे, उसे जे मार रहे है ने तो कौईल खराव बह सकता है कि इसके कउईल कितनी आची तरह से बेट चुका है इसके बाद हमें जो connection है हमारे ओ connection को एक जगवे दोनों side से एक जगवे बान्ना होगा क्योईल देख सकते हैं कितने चितरह से बेट चुका है wire भी गिसना नहीं चाहिए हमें द्यान रखना है और जो connection हमें इस तरह से दोनों side से बान्ना होगा तो निकल सकते हैं जो हम रस लिए हो निकल सकते हैं इसलिए हमें बाधना पड़ेगा तो हमने धागे से इसको बाधन लियाए देख सकते हो बीच में इसे नहीं बांद सकते हैं क्योंकि इसमें जो अनुमिन का पट्टी है वो आता है करनेशन खराब हो सकते हैं इसलिए हमने साइड में बांद आए इस तरह से हमने दुसरा भी कॉइल कंप्लेट करके रखा था और बीच में वायर कतम हो गया था इसलिए हमने इसमें जोइंट किया है वो जोइंट को शोल्डर करके कुछ इस तरह से इसमें स्लिव लगाया है इसे दर जो हमने कोईल डालके रेडी कर दिया है इसमें भी हम इसलिव डालके पट्टी में रख दिया था इसमें देख सकते हो कि हमने दोनों कोईल डालके रेडी कर दिया है कर थे ऐंडम अ हुर 2 इसका फिनिशिंग देख सकते हो कि कित्ने अच order प्रिंशन का फिनिशिंग आच चुका है इसके बाद फ्रेंट्स हम इसका कनेशन देखेंगे लेकिन फ्रेंट्स ही पुरा हमरे पास मिक्सर ने फिल को यह लिए वाइंडिंग को आये था इसलिए हम इसका कनेशन आपको देखा दे थे लेकिन थोड़ा सा समझना होगा इसमें जो घाटवल वायर है वह हमरा 21 नमर वायर है यह जाड़ वायर और दूसरा वायर जो प्लेन है वहसमें कोई यह नहीं अ मार्किंग में ओव हमारा कम टनवाला है तीज नमर वायर गा तो हमारे विडियो में देख सकते हो कुछ इस तरह से रखे तो जो गाट वाला जो हमने मार्किंग किया है वह हमें ब्रश के लिए एक साइड से कुछ इस तरह से आप बोलेंगे यार सर आपके बाफ स्ट ब्रश से इसमें नहीं है तो देख सकते हो आप थोड़ा सा ऐड़िए को डिखा लीजे केक मान लीजे एक ब्रश का वायर है इसमें दिया है और दूसरा जो साइड है उसका भी हमें गाट वायर लेना है वह हमें ब्रश में देना है जो ब्रश का दूसरी साइड है उसमें देना है अब इसका कनेशन मतलब ब्रश का कनेशन हो चुका है इसके बाद फ्रेंट्स हमने जो ब्रश के लिए वायर दिया है अभी जो गाटवाला वायर दिया है उसके उसमें हमें एक वायर चूटा है हमें एक देख सकते हो कि वीडियो में एक वायर चूटा है हमें इसे एक साथ जोड देना है यह हमारा मीडियम का स्पीड हो जाएगा मीडियम का स्पीड का काम करे गैए इसके बाद फ्रेंड सेम के करेंगे जो दो-two क निछ् ostr но साइड में बचे है वीडियो में देखْ सकते हो उसमें से कोई भी एक वायर लेना है मतलब गाटवाला वायर लेना है एक कोंचे भी साइड में एक गाट वाला वायर लेना है जिसमें हमें वार्किंग किया था एक इस नंबर वायर का तो इसमें हमें जो आगे वाला साइड है उसमें का जो प्लेन वायर है वो लेना है गाट वाला ने लेना है प्लेन वाला एक गाट वाला और एक प्लेन वाला तो इसे एक साथ जोड़ देंगे तो यह हमारा है स्पीड का गाम करेगा और जो हमने पहले जोइन किया था दो प्लेन वायर ब्रश के जहाँ पे जोड़े थे वह प्लेन वाले वह हमारा मेडियम स्पीड का गाम करेगा इसके पाद जो हमना गाट वाला वायर ही वह हमारा कॉ और एक गाट वाला कॉमन कुछ इस तरह से हमने इसका करनेशन करना है अगर एक करनेशन समझ में नहीं आएगा तो हमारे पहले वीडियो डालाए एड़ वायर का उसमें आप देख सकते हो किस तरह से करनेशन क्या हुआ है फ्रिंड्स अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेर कर दीजे चैनल पर पहली बायर आया हो तो चैनल को सस्क्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन वेल को आल पे सेट कर दीजे चले मिलते हैं एक शांदार वीडियो में तब तेक के लिए जय हिन जय भारत